नमो नमः। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नुमः। एक मित्र ने पूछा है, गुरुजी मैं अपनी स्पिरिचुअल जर्नी कहाँ से शुरू करूँ? अभी देखो, यात्रा का मतलब रहता है कि एक स्थान से दूसरी जगह पे जाना है, उसी को हम यात्रा करते हैं, स्पिरिचुअल जर्नी। तो जो बाहर की जो यात्रा है, तो जैसे आप मुंबई में रहते हैं तो मुंबई से आपको वैष्णो देवी जाना है, तो फिर वो जो गंतव्य स्थान है आपसे दूर है, ऐसा समझ लो। यदि आप मुंबई में रहते हो और यदि आपको तिरुपति बालाजी जाना है तो भी आपको वो गंतव्य स्थान दूर है। ये जो जर्नी है, जो यात्रा है, वो बाहर की यात्रा में देश और काल होता है। देश का मतलब है प्रदेश, मीन्स द प्लेस, और काल का मतलब समय रहता है। और यदि आप स्पिरिचुअल जर्नी करना चाहते हैं तो कहाँ से शुरू करें? एक प्रश्न आपने जो पूछा है, अच्छा प्रश्न है, और मैं आपको जो बता रहा हूँ ऐसा आप कीजिए, आपकी स्पिरिचुअल जर्नी जो है वो यात्रा एकदम अच्छी रहेगी। तो अध्यात्म में यात्रा नहीं होती है, रुक जाना होता है। और उसको ऐसे बोले यात्रा ही समझ लो तो उसको बोलते हैं अंतर यात्रा, अंदर की यात्रा रहती है। तो आपके भीतर जाना है, तो कैसे जाना है? तो पहले ये जो शरीर है ना, तो आपका जो ध्यान है वो बाह्य पदार्थों से लेके अंतर, तो अभी क्या है शरीर पे ला, जैसे अभी लोग शुरू करते तो आप कैसे शुरू करें मैं आपसे बताता हूँ। तो ये जो यात्रा का मैं ऐसे आपसे बताता हूँ, पहली जो यात्रा आपकी रहेगी तो ऐसा रहेगा कि शांत मन से आप बैठे, ऐसे आंखें बंद करके आप कितनी, वो आपके जो विचार तो आते रहेंगे, मगर ऐसे आसन सिद्ध करने के लिए ऐसे बैठिए। चलो, first step is to sit in comfortable position. तो ऐसे समझ लो 20 मिनट तक से शुरू कीजिए कि या 15 मिनट, तो आप एक आसन पे बैठिए। This is the first step. ऐसे आसन लीजिए कि जहां बैठ सके, सुकून से बैठ सके। तो first step is to sit in comfortable position. फिर दूसरा आता है ये आपका जो अन्नमय कोश है, फिर आता है प्राणमय कोश। प्राणमय कोश का मतलब होता है आपका जो श्वास चल रहा है, तो श्वास का, श्वास को देखिए। प्राण को ऐसे मैं नहीं बोलता हूँ कि आप कुछ प्राणायाम कीजिए, मगर ऑब्जर्व your breath, तो आपका प्राण कैसे चल रहा है, तो प्राणायाम कीजिए। प्राणायाम का मतलब रहता है कि श्वास आ रहा है और जा रहा है। तो इस सेकंड स्टेज आपका हो गया, प्राण का अनुसंधान कीजिए। यदि कोई गुरु मिल जाता है आपको, समझ लो, तो थोड़ा प्राणायाम कीजिए, उनसे सीखिए। यदि आप बोलते कि नहीं मुझे उस झंझट में नहीं पड़ना है, सुनो ऐसा, तो आप क्या कीजिए कि मैं बताता हूँ ऐसा कि गहरा श्वास लीजिए, फिर श्वास निकाल दिए, धीरे धीरे कीजिए। ऐसा गहरा श्वास का मतलब है थोड़ा ताकत लगाना ऐसा, ऐसा ज़्यादा से ज़्यादा दस बार कीजिए, ऐसे ज़्यादा मत कीजिए। तो अन्नमय कोश हो गया, फिर प्राणमय कोश हो गया, फिर मनोमय कोश हो गया। उसका मतलब है कि आपको कौन सा विचार आता है और कहाँ से आता है। जैसे अभी आपने कुछ चीज़ देखी है, वो विचार आते हैं, तो उसके बारे में सोचिए और ऐसे स्वस्थ मन से ऐसे बैठिए और अपने विचारों को देखिए कि विचारों कहाँ से उत्पन्न होता है। ऐसे पास्ट एक्सपीरियंस से अनुभव आता है या फिर भविष्य की चिंता भी है उससे भी विचार आता है। ऐसे पास्ट एक्सपीरियंस है, खराब एक्सपीरियंस तो खराब विचार आएंगे। तो विचारों को देखिए, ऑब्जर्व। आध्यात्मिक साधना में आपको मैं जो एक रास्ता बता रहा हूँ, अपने जो ऋषि मुनियों ने बताया वही रास्ता मैं बताता हूँ। फिर मानस जो रहेगा उसकी पूजा कीजिए, आंखें बंद करके। तीन बातें होगी, या तो आप विचार को देखिए या फिर सविचार समाधि कीजिए। पतंजलि मुनि ने बताया, कैसे मैं श्लोक बोलता हूँ, वितर्क विचार आनंद अस्मितानुगत संप्रज्ञात। तो एक विषय को लेके एक विचार कीजिए, जैसे ब्रह्म साधना करनी है तो मैं दिव्य आत्मा हूँ, मैं निरंजन निराकार निरामय हूँ, मैं अजर अमर अविनाशी हूँ, मैं शुद्ध बुद्ध मुक्त पूर्ण और पवित्र हूँ। तो रमण महर्षि ने बताया कि एक चिंतनात् लीयते मनम। ये जो एक चिंतन करेंगे ना तो मन का लीन भी होता है, फिर बाद में धीरे धीरे मन का नाश हो जाता है। तो आप आध्यात्म में आगे बढ़ेंगे। तो अन्नमय कोश, फिर प्राणमय कोश, फिर मनोमय, आप भीतर भीतर जा रहे हैं भीतर। अब विज्ञानमय कोश है। विज्ञानमय कोश का मतलब है कि वो वेदांत की बात आती है कि आप कौन है, स्वयं को जानो, स्वयं को पूजो, अपने जो आत्मस्वरूप को पहचानो, नो your divine nature. बस ये आंखें बंद करके, तो उसमें वेदांत में क्या बताता है, जो विज्ञानमय कोश है तो उसमें रहता है कि आपको आत्मा के बारे में सुनना है। तब ले अरे इधर आत्मा के बारे में कौन सुनाएंगे, तो एक काम कीजिए, ऐसे कोई वेदांत की जो बुक लेके आइए, और नहीं बुक आती है तो कोई ऐसे कोई स्तोत्र है वो ऐसे बोलिए और सुनिए। और ऐसे जो श्रवण मनन और निदिध्यासन होता है, तो सुनिए, वेदांत को सुनिए, फिर मनन कीजिए, और फिर वो हो गया विज्ञानमय कोश, और आनंद आपका स्वरूप है। तो ये जो आपको मैंने बताया कि अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश और आनंदमय कोश, ये आप भीतर भीतर, और फिर आपका आत्मा, आपको आत्मा साक्षात्कार कैसे हो वो मैं बता रहा हूं ऐसा। अभी उसमें तीन पाथ आएंगे, एक भक्ति आएगी। तो भक्ति में क्या करो, यदि आपका मन भक्ति में लगता है तो फिर कोई जैसे कृष्ण परमात्मा है, फिर राम भगवान है, जो भी आप भगवान में मानते हैं उसी का एक माला कीजिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते नित्यानंदाय, जो भी आपका श्रद्धेय है उसकी एक माला कीजिए और आंखें बंद करके उसका रूप को देखिए। ऐसा भी आप कर सकते। ये हो गया आपका भक्ति मार्ग। यदि आपको लगता है नहीं मुझे भक्ति मार्ग तो बराबर कर रहा हूं, मेरे योग में इंटरेस्ट है, तो श्रीमद् भागवत महापुराण में भी ऐसे बताया और बहुत जगह है। तो आप आपका शरीर है, फिर आपका स्थूल शरीर सूक्ष्म शरीर है, तो सूक्ष्म शरीर में कुंडलिनी शक्ति है, मूलाधार स्वाधिष्ठानम मणिपूरकमेव च अनाहतम विशुद्धाज्ञम षडचक्र विमुच्यते। तो आपके भीतर जो चक्र है षडचक्र, उसके अनुसंधान कीजिए। फिर यदि आप ऐसे मैंने बताया कि भाई चलो भक्ति मार्ग है, योग मार्ग है, आप बोलते नहीं मुझे ज्ञान मार्ग है जो, तो ज्ञान में क्या होता है कि आपके लिए जो स्वरूप है तो श्रवण, मनन और निधिध्यासन, ये तीन मार्ग अपने ऋषि मुनियों ने बताया। आप मुझे पूछिए कि गुरुजी मैं क्या करूं, तो मैं आपसे तीन बातें बताता हूं। शब्द, एक मंत्र लीजिए, गहरा श्वास लीजिए, ओम नमः ओम नमः ओम नमः ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमः शिवाय, ये कीजिए। पहला शब्द, गहरा श्वास लेना है, बोलना है, जब श्वास की जरूरत पड़े तो नाक से श्वास लेना, ये पहला स्टेप हुआ। फिर दूसरा स्टेप, आंखें बंद करके सोचिए, जो आपका देह का चिंतन कीजिए, वो सविचार समाधि में बोलता हूं। तो आप आंखें बंद करके मैं शुद्ध हूं, मैं बुद्ध हूं, मैं मुक्त हूं, मैं पूर्ण हूं, मैं पवित्र हूं, आपके बारे में सोचिए। आप बोलेंगे गुरुजी मैं नहीं सोचूं और ऐसे ही बैठ गया तो क्या होगा? तो मैं अभी आपसे बताता हूं कि आपने कभी यात्रा अंदर की नहीं किया तो बहुत विचार आएंगे और आप डरेंगे और ज़्यादा करके नकारात्मक, तो you can not listen. एक चीज आप लिख लीजिए, you can not stop the thought in the beginning की मैं बात करता हूं, you can replace the thought. तो रिप्लेस कर दीजिए, मैं शुद्ध हूं, मैं बुद्ध हूं, प्रभु मेरी रक्षा और मदद कर रहा है, ओम नमः, ऐसा करके जो सेकंड स्टेप रहता है विचार। और तीसरा रहता है आंखें बंद करके प्रभु की पूजा कीजिए। रत्ने पत्र पुष्प फलम तोयम, जैसे कृष्ण परमात्मा को पत्र से फूल चढ़ाइए, पुष्प और पानी, तो इसकी पूजा कीजिए। यदि आपने ये अच्छा किया, सुनो, तो मैं आपको वो प्रभु की कृपा से ही बता रहा हूँ कि आपकी स्पिरिचुअल यात्रा है, जर्नी, तो इधर से शुरू कीजिए, आज से ही शुरू कीजिए। और कोई प्रश्न है तो फिर से कमेंट सेक्शन में पूछ पूछिए, और मैं जैसे जैसे बहुत लोगों का प्रश्न रहता है तो आपका भी नंबर आएगा, मैं आपको जवाब दूंगा। और यदि मैंने जवाब नहीं दिया तो ध्यान कीजिए, ध्यान में सभी प्रश्नों का जवाब मिल जाता है। आंखें बंद करके अपने गुरु का स्मरण कीजिए और बोलते गुरुदेव मुझे प्रश्न है और उसका मुझे जवाब दीजिए। देखो, या तो मैं जवाब दूंगा या कोई और जवाब देगा, नहीं तो ज्ञान अंदर से प्रकट होगा। डरो मत, सिर्फ ध्यान करो। तो जो अपने ऋषि मुनि ने बताया भक्ति, योग और ज्ञान। और ये जो ध्यान है ना, तो मैं तो सबको ध्यान सिखाता हूँ, मेडिटेशन सिखाता हूँ, उसमें तीनों रास्ते आ जाता है। तो शब्द, विचार और चित्र से शुरू कीजिए। आपका शुभ हो, आपका कल्याण हो, आपका मंगल हो। May God bless you. आनंद में रहो, मौज में रहो, हर हाल में खुश रहो। Enjoy every moment of the life. ओम नमः, ओम नमः।